हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ क्रिस्पी पटेटो वेज लॉलीपॉप की रेसिपी। इसे हम सिंपल तरीके से बनाएँगे, बस एक ख़ास ट्विस्ट के साथ। और वो ख़ास ट्विस्ट है इसका ये सॉस, जो इसके टेस्ट को डबल कर देगा। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। और साथ ही मैं आपको बताऊंगी कि अगर आपको फ्राई नहीं करना है तो OTG में आप इसे कैसे बेक कर सकते हैं। तो Kitty पार्टीज़, बर्थडे पार्टीज़ या बच्चों के लंच के लिए आप इसे ज़रूर बनाइएगा। इसके लिए हमें चाहिए रहेंगे उबले हुए आलू, जिसे हम कद्दूकस कर लेंगे। और ख़ास टिप्स ये है कि जब भी आप किसी आलू को बॉईल करके रेसिपी बनाएं तो आलूओं को उबलने के बाद ठंडा होने दें, तभी इसे यूज़ करें, तभी आपकी रेसिपी क्रिस्पी बनेगी। तो यहाँ मैंने आलू अच्छे से कद्दूकस कर लिए हैं। अब इसमें वेजिटेबल्स ऐड कर देंगे। यहाँ मैंने लिया है गाजर, प्याज, हरी मिर्च, मटर, शिमला मिर्च और पत्ता गोभी। आपके पास जो भी वेजिटेबल्स हों आप इसमें ले सकते हैं। यदि न हो तो सिर्फ प्याज या शिमला मिर्च के साथ भी आप इसे बना सकते हैं। साथ ही मैंने थोड़े से ले लिए हैं Sweet Corn. और Sweet Corn का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है इसमें। अगर आपके पास हो तो Sweet Corn ज़रूर लें। इसमें ऐड कर देंगे हम एक चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट, आधा चम्मच चिली फ्लेक्स। अगर चिली फ्लेक्स ना हो तो सूखी लाल मिर्च को आप क्रश करके इसमें डाल दीजिएगा। और साथ ही ले लेंगे एक चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, एक चम्मच ले लेंगे भुना जीरा पाउडर, एक चम्मच Chaat Masala. Chaat Masala ना हो तो आप अमचूर पाउडर भी ले सकते हैं। एक चम्मच ले लेंगे Garam Masala. और अब हम लेंगे थोड़ा सा मैदा। मैदे से इसकी बाइंडिंग अच्छी हो जाएगी और हमारे लॉलीपॉप बहुत अच्छे से बनेंगे। तो यहाँ दो चम्मच लगभग मैंने मैदा इसमें ऐड किया है। और अब डेढ़ चम्मच मैंने लिया है नमक। आप अपने आलूओं की क्वांटिटी के अकॉर्डिंग नमक लीजिएगा। थोड़ा डाल देंगे हरा धनिया और एक नींबू का रस इसमें निचोड़ देंगे। अब लेंगे हम एक मिक्सर जार और तीन चार ब्रेड उसमें डालकर हम इसके ब्रेड क्रम्स रेडी कर लेंगे। ये ब्रेड क्रम्स रेडी हैं। इसमें से आधे ब्रेड क्रम्स हम इसमें डाल देंगे। इससे हमारे लॉलीपॉप्स की बाइंडिंग बहुत अच्छी होगी और बहुत ही क्रिस्पी बनेंगे। अब इन सभी मसालों को वेजिटेबल्स और पटेटो के साथ मिक्स कर देते हैं।
और अब हाथ से इस तरह से मैश करके हम इसे एक डो की तरह बना लेंगे। अगर आपको यहाँ पे थोड़ा सा भी ऐसा लगे कि मॉइस्चर ज़्यादा है तो आप थोड़े ब्रेड क्रम्स या चावल का आटा इसमें और ऐड कर सकते हैं या मैदा भी ऐड कर सकते हैं। और अब इसकी छोटी छोटी बॉल्स बना लेंगे हम। ये ऐसे थोड़ा सा पोर्शन लेके इसे थोड़ा सा ओवल शेप दे देंगे हम। और अब लेंगे आइसक्रीम स्टिक्स। ये किसी भी ग्रॉसरी शॉप पे अवेलेबल है, आप लेके आ सकते हैं। और इसे इस तरह से और इस पॉइंट्स को ऐसे प्रेस करेंगे ताकि फ्राई करते वक्त ये स्टिक से अलग ना हो। ये इस तरह से ये हमारा वेज लॉलीपॉप रेडी है। अब इसे करते हैं साइड और एक और रेडी कर लेते हैं। और इस तरह से मैं एक और बनाना दिखा देती हूँ। ये ऐसा थोड़ा सा पोर्शन लेंगे वेज रोल का, ऐसे बनाएंगे और उसमें इस तरह से ये स्टिक लगा देंगे और इस पॉइंट्स को अच्छे से प्रेस कर देंगे। तो इस तरह से सारी हमारी लॉलीपॉप हम बना लेंगे। आप चाहें तो इसे ऐसे भी फ्राई कर सकते हैं, बट जो होटल रेस्टोरेंट वाला टेक्सचर आता है वो ऐसे नहीं आएगा। तो उसके लिए हमें एक ट्विस्ट लाना होगा और उसके लिए हम ले लेंगे पहले एक बाउल और बाउल में डाल देंगे हम थोड़ा सा मैदा। और मैदे की जगह आप कॉर्नफ्लावर या कॉर्न स्टार्च भी ले सकते हैं। और हम थोड़ा सा इसमें डालेंगे पानी और इसकी स्लरी बना लेंगे। ये स्लरी बहुत ज़्यादा थिक या बहुत ज़्यादा पतली नहीं होनी चाहिए। और साथ ही हम ले लेंगे ब्रेड क्रम्स। सबसे पहले हमारी लॉलीपॉप्स को हम ये स्लरी में डिप करेंगे। एक स्पून की हेल्प से आप इसे अच्छे से इस पे कोट कर दें। और उसके बाद हम इसको ब्रेड क्रम्स के ऊपर रख देंगे और ब्रेड क्रम्स से भी अच्छे से इसकी कोटिंग कर देंगे। ये देखिए इस तरह से।
और इसी तरह से हम सारी लॉलीपॉप्स रेडी कर लेंगे। अब इन लॉलीपॉप्स को हमें एक घंटे के लिए फ्रीज़ में रखना होगा। अगर आपके पास समय नहीं है तो आप 15 मिनट के लिए इसे फ्रीज़र में रख दें। और इन्हीं लॉलीपॉप्स को अगर आप चाहें स्टोर भी कर सकते हैं, किसी एयर टाइट कंटेनर में आप इसे रख कर 15 डेज़ तक आप कभी भी यूज़ कर सकते हैं। तो इसे आधी को तो मैं फ्राई करूँगी और आधी को मैं OTG में रोस्ट करना सिखाऊँगी। तो OTG को आप पहले 10 मिनट के लिए 180 डिग्री पर प्री हीट कर लें। और ये जो बेकिंग ट्रे है इसे आप चाहें तो ग्रीस कर सकते हैं, अदरवाइज़ आप ऐसे भी इसे बना सकते हैं। 10 मिनट हो चुके हैं और हमारा OTG प्री हीट हो चुका है। अब इसमें हम हमारी बेकिंग ट्रे रख देंगे। इसकी दोनों साइड की रॉड का मोड हम ऑन कर देंगे और इसे 10 टू 15 मिनट्स के लिए हमें रोस्ट करना है। बीच में आप एक बार चेक कर लें, अगर आपको लगे तो आप इसको पलटा भी सकते हैं। तो 15 मिनट्स में ये रोस्ट हो जाएँगी। तो जब तक बाकी की हम लॉलीपॉप्स को फ्राई कर लेते हैं, आप चाहें तो इसे डीप फ्राई भी कर सकते हैं और चाहें तो इसे आप शैलो फ्राई भी कर सकते हैं। तो तेल को पहले गर्म होने दें अच्छे से, और मैं सजेस्ट करूँगी कि आप इसे तेज़ फ्लेम पर ही हमेशा फ्राई करें। अगर आप लो फ्लेम पे फ्राई करेंगे तो ये ज़्यादा ऑयल अब्जॉर्ब करेंगे। तो स्टार्टिंग में आप गैस का फ्लेम हाई रहने दें और उसके बाद आप मीडियम फ्लेम पर कर सकते हैं। और अभी बिल्कुल भी पलटाना नहीं है, जब तक नीचे वाली लेयर गोल्डन ब्राउन ना हो जाए हमें इसे कुछ भी नहीं करना है। और जैसे ही नीचे की लेयर गोल्डन ब्राउन हो जाती है आप इसे पलटा दीजिएगा। और देखिए कितना अच्छा गोल्डन कलर आया है। और हमारे ब्रेड क्रम्स की वजह से इसकी जो ऊपरी लेयर है ये बहुत ही क्रिस्पी बनी है। और ये फ्राई हो चुके हैं, इन्हें हम निकाल लेते हैं। और इसी तरह से बाकी की लॉलीपॉप्स को भी हम फ्राई कर लेंगे। बस ध्यान रखें गैस का फ्लेम तेज होना चाहिए और एक बार एक साइड गोल्डन ब्राउन होने के बाद ही इसे पलटाएं।
ये हमारे लॉलीपॉप्स गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं और आप देख सकते हैं उन्होंने बिल्कुल भी ऑयल एब्जॉर्ब नहीं किया है। तो इसी तरह से सारे लॉलीपॉप मैंने फ्राई कर लिए हैं। और इधर OTG वाले लॉलीपॉप्स भी अभी बेक हो रहे हैं। ये हल्का ब्राउन हो चुके हैं अभी। आप चाहें तो इसे ऐसे भी सर्व कर सकते हैं, बट अब हम बनाएंगे एक ख़ास सॉस। और उस सॉस को बनाने के लिए हम लेते हैं एक पैन और पैन में डाल देंगे एक टेबलस्पून ऑयल, कोई सा भी ऑयल आप ले लीजिएगा। इसमें डालेंगे आधा चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट, बारीक कटा हुआ प्याज और थोड़ी सी लहसुन की कलियों को मैंने बारीक कट कर लिया है। इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आने वाला है। और इसमें ऐड कर देंगे हम एक चम्मच रेड चिली सॉस, एक चम्मच विनेगर सिरका, एक चम्मच डाल देंगे हम सोया सॉस और यहाँ दो चम्मच मैंने लिया है टोमेटो सॉस। टोमेटो सॉस आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। अगर सॉस की क्वांटिटी बढ़ानी है तो आप टोमेटो सॉस ज़्यादा कर लें। और हम लेंगे अब थोड़ा सा कॉर्न स्टार्च की स्लरी। एक चम्मच कॉर्न स्टार्च में मैंने आधी कटोरी पानी डाला है और ये हमारे सॉस को थिकनेस देगा। और अब डाल देंगे हम इसमें आधा कप पानी और थोड़ा सा इसे बॉईल करेंगे। और ये रेडी है हमारा सॉस। इसमें डाल देते हैं थोड़ा सा हरा धनिया। और यहाँ पे हमारी OTG वाली लॉलीपॉप भी बेक हो गई है, तो इन्हें भी निकाल लेते हैं। तो आप चाहें तो बिना ऑयल के इस तरह से OTG में बेक कीजिए और हेल्दी खाना खाइए। तो ये हमारी दोनों ही लॉलीपॉप रेडी हैं। अब इसके ऊपर हम लगा देंगे हमारा स्पेशल सॉस जो हमने अभी बनाया है। तो हम एक एक लॉलीपॉप लेंगे, उसके ऊपर ऐसे स्प्रेड कर देंगे हमारा स्पेशल सॉस। जब भी लॉलीपॉप बनाएं, वेज लॉलीपॉप बनाएं, आप ये सॉस ज़रूर बनाइएगा, इससे इसका टेस्ट डबल हो जाएगा और बहुत बहुत ही टेस्टी लगेगा। तो आप इस ट्विस्ट को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और बस इसी के साथ हमारी सारी लॉलीपॉप्स रेडी हैं।
इसी रेसिपी को फॉलो कीजिएगा और मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपके वेज लॉलीपॉप्स कैसे बने हैं। और यदि आपको मेरी वीडियोस पसंद आ रही हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा और लाइक, शेयर एंड कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। ये रेडी है हमारी सारी वेज लॉलीपॉप्स। बहुत ही क्रिस्पी है, बहुत ही टेस्टी है। तो आप किसी भी पार्टीज़ के Starter में इसे ज़रूर बनाइए। ये देखिए, ये ऊपर से बहुत ही क्रिस्पी है और ये अंदर से बहुत ही सॉफ्ट। तो देखते रहिए मेरी वीडियोस और मैं इसी तरह मज़ेदार रेसिपीज़ आपके लिए लाती रहूँगी। Thank you.